गाइस अगर आपके पास सोनी का टीवी है और जब आप उसमें कोई मूवी प्ले करते हैं तो इस तरीके से अगर आपको लिखा आता है प्लेबैक नॉट अवेलेबल, ठीक है। बेसिकली हम कोई मूवी डाउनलोड कर लेते हैं और उसमें जब हम आ, मतलब हमारे टीवी सोनी में चलाने की कोशिश करते हैं तो प्लेबैक नॉट अवेलेबल आता है। तो मैं इसका आपको हंड्रेड परसेंट सोल्यूशन दूंगा, बस आपको वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखना है, ठीक है। यहाँ पर मैं मोबाइल स्क्रीन पर हूँ तो मैं आपको बताता हूँ क्या करना है। देखिए यहाँ पर आप जो है इसे आ, मतलब आ, जो इसकी क्वालिटी है या फिर इसका जो साइज़ वगैरह है उसे आ, मतलब एक तरह से एडिट वगैरह करके आ, चलाने में काफ़ी टाइम जाएगा और वो आ, मतलब होगा नहीं, काफ़ी टाइम लगेगा। तो इस केस में आपको क्या करना है, सिंपल सा और काफ़ी इजी प्रोसेस मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो आपको क्या करना है, आपके फ़ोन में या कुछ ऑप्शन होने चाहिए। सबसे पहले तो आपको जो है आ, मतलब कास्ट आपका फ़ोन जो है टीवी के साथ कास्ट करना आना चाहिए। आ, वो कैसे किया जाता है आप यूट्यूब पर वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। तो आपको क्या करना है कि जो पहले तो आपको अपना वाईफाई जो है टीवी के साथ कनेक्ट कर लेना है, ठीक है। बाकी आपको जो भी मूवी प्ले करनी है वो आपको आपके फ़ोन में प्ले कर देनी है, ठीक है। फ़ोन में ऑन करनी है उससे पहले आपको आपकी मोबाइल की स्क्रीन जो है टीवी के ऊपर कास्ट कर देनी है, ठीक है। यहाँ पर देखिए स्क्रीन कास्ट का ऑप्शन है मेरे पास, ये वाला, ठीक है। ये अलग अलग होता है, ठीक है। यहाँ पर नियर बाय कास्ट का भी कोई ऑप्शन नहीं है बेसिकली मेरे पास, तो इस वजह से यहाँ पर कोई शो नहीं कर रहा। बट आपको क्या करना है कि आपके फ़ोन में जो ऑप्शन है स्क्रीन कास्टिंग का, उसको यूज़ कर लेना है एंड इससे आपको अपनी टीवी को कनेक्ट कर लेना है, ठीक है। बाकी आप जो फ़ोन में मूवी प्ले करोगे उसे मूवी को फ़ोन में प्ले करके एक तरफ रख देना है फ़ोन को, और मूवी आपकी जो है जैसे फ़ोन में चलेगी उसी टाइप को आपको टीवी में देखने को मिल जाएगी, ठीक है। इसका ये सोल्यूशन है, काफ़ी ईजी है, बस आपको आपके फ़ोन से जो है स्क्रीन कास्ट करना आना चाहिए। बाकी इस तरीके से आप जो है आपके प्रॉब्लम फिक्स कर सकते हो।